नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है PIYush Rai, आप देख रहे हैं QuestionHour Bharat. 8 दिसंबर 2021 भारत के बहुत बुरे दिनों में से एक जाना जाएगा। भारत में एक ऐसा दिन जाना जाएगा जब हमने कई ऐसे लोगों को इस हेलीकॉप्टर क्रैश में खो दिया, लोग वीरगति को प्राप्त हो गए। लेकिन आर्म फोर्सेस हमेशा हमेशा थ्रेट से लड़ते ही रहते हैं, चाहे डायरेक्टली चाहे इनडायरेक्टली। तो मैं उनके लिए यही टर्म यूज़ करूँगा कि वो वीरगति को प्राप्त हो गए और जितना सम्मान दिया जा सकता है वो डिज़र्व करते हैं, और हम जितना दे सकते हैं हमेशा कम पड़ेगा। तो प्लीज़ आज के डेट में बहुत ट्विटर पे देख रहा हूँ, फेसबुक पे देख रहा हूँ, बहुत सारे स्क्रीनशॉट पोस्ट मैं अभी आपको दिखाऊंगा कि कैसे लोग क्या रिएक्ट कर रहे हैं, उस पर आएंगे। हमारे इस पहले सीडीएस की इतनी अच्छी छवि है, इतना करेजियस हार्ट है, इतना अच्छी पर्सनैलिटी है। अभी मैं एक इजरायली डिप्लोमेट का ट्वीट देख रहा था, उनका भी कहना है कि वो पर्सनली हमेशा इन्वॉल्व रहते थे, वो हमेशा इसराइल की हिस्ट्री, इसराइल INDIA के रिलेशनशिप्स, हर चीज़ में एकदम बढ़ चढ़ के इन्वॉल्वमेंट दिखाते थे और सबको बहुत दुख लगा है, सबको। और मैं मैं ये सोच रहा हूँ कि ये भरपाई कैसे कर पाएगा भारत इतने अच्छे, इतने करेजियस व्यक्ति को खोने की। उसी में हम देखते हैं कि कुछ लोग इस बात को एंजॉय कर रहे हैं। आपको जान के हैरानी होगी, मुझे लगता है कि लगभग सबको ये पता चल गया होगा, आप जिस तरीके से सब चीज़ें सोशल मीडिया पे वायरल हो रही हैं, जो कर रहे हैं उनके भी ट्वीट्स, स्क्रीनशॉट्स, फेसबुक पोस्ट, सब कुछ सामने आ रहा है। मैं सोच रहा हूँ अभी तक cyber crime, cyber police, cyber security, जितने भी लोग ये सब देखते हैं, अभी तक कितनी अरेस्ट, कितने कंप्लेंट्स, एफ I Rs, कितने लोगों को पकड़ा गया है, मुझे ये जानना है। बहुत मैं क्यूरियस हूँ। जितने हमारे देश में ये दीमक की तरह ये हमें अंदर से खा रहे हैं, हमारे आर्म फोर्सेस के इतने महत्वपूर्ण पोस्ट पे रहने वाले कई लोग, सिर्फ सीडीएस की बात नहीं कर रहा हूँ, इतने लोग हमारे ज़िंदगी से, हमारे देश से चले गए अपनी सर्विसेज इतने अच्छे से देने के बाद उन्हें क्या मिलता है? एक क्रैश। क्या फॉल्ट रहेगी, क्या सिक्योरिटी में फॉल्ट रहेगी? वो हेलीकॉप्टर इसमें बड़े बड़े मंत्री भी जाते हैं, वो हेलीकॉप्टर जो अपग्रेडेड वर्जन था पुराने हेलीकॉप्टर का, उसमें कैसे फॉल्ट आ गई कि वो इस तरीके से उस एरिया में क्रैश हो गया। अभी 2020 की एक न्यूज़ है, ताइवान के भी army चीफ का इसी तरीके से हिली एरिया में हेलीकॉप्टर क्रैश की वजह से ही डेथ हुई और कई और ऑफिसर्स भी थे। और ये दोनों सिनेरियो ये बताते हैं कि चाइना ताइवान के लिए भी थ्रेट है, चाइना INDIA के लिए भी थ्रेट है। हमारे सीडीएस का एकदम फर्म स्टैंड रहा है हमेशा से कि चाइना थ्रेट है, चाइना के खिलाफ लड़ना है।
उन्होंने इंडियन army, इंडियन आर्म फोर्सेस को हमेशा मजबूत करने की कोशिश की है। हमारे यहाँ से अब वेपन्स और जितने भी बड़े बड़े चीज़ें अब एक्सपोर्ट होने की कगार पे आ गई थी कि हम मंगा कम रहे हैं और एक्सपोर्ट ज़्यादा कर रहे हैं। तो उन्होंने बहुत डेवलपमेंट किए, उन्होंने बहुत बड़े बड़े डिसीजंस लिए, उन्होंने बहुत बड़े बड़े वॉर्स में डिसीजंस लिए, उन्होंने पुलवामा में डिसीजन लिया। उनकी लीडरशिप में इतनी सारी चीज़ें हुई और अचानक से इस क्रैश का हो जाना, उनका ना रहना, कि आपको कि एक सिग्नल, एक क्लिक नहीं करता हल्का सा भी कि कौन है जो ये करवा सकता है। भारत सरकार क्या इस जांच में तेज़ी से जुटी हुई है? मैं चाहता हूँ कि भारत की जनता भारत सरकार पे प्रेशर बनाए, एक ऐसा प्रेशर बनाए कि अगर आप ये आप इमेजिन करें एक सेकंड के लिए कि एंटी INDIA फोर्सेस किसान बिल को ख़त्म करने के लिए इतने समय से लग सकती हैं और आखिर बिल वापस ले लिया गया प्रधानमंत्री द्वारा, जो भारत के पक्ष में था, जो किसानों के पक्ष में था, वहाँ पे सरकार झुक गई। तो क्या भारत के पक्ष में ये जांच, क्या भारत की सिक्योरिटी फोर्सेस के लिए ये जांच, भारत की सुरक्षा के लिए ये जांच ज़रूरी नहीं है? और अगर कुछ नतीजा सामने आता है, चाहे जो नाम हो, क्या उनके खिलाफ एक ऐसा एक्शन नहीं लिया जाना चाहिए? भारत के लोग डिज़र्व नहीं करते एक ऐसा एक्शन जो उनको ये एहसास दिला दे कि कितना महत्वपूर्ण नुकसान किया है उन्होंने हमारा, और उनका भी उतना ही होना चाहिए। मैं ये नहीं कह रहा कि सीधा वॉर कर दो, नहीं, लेकिन एक जवाब देना चाहिए जो भी पाया जाता है उसके खिलाफ। जहाँ इस घटना के बाद इतने लोग दुखी हैं, इतने लोग ट्रिब्यूट पे कर रहे हैं, इतना लोग अपने इमोशंस एक्सप्रेस कर रहे हैं कि गलत हो गया, मतलब असहनीय चीज़ है ये, अनएक्सेप्टेबल चीज़ है, अनइमेजिनेबल चीज़ हो गई। वहीं कुछ लोग हंसी मजाक कर रहे हैं, पोस्ट पे हंस रहे हैं, ऐसे ऐसे कमेंट्स लिख रहे हैं, ऐसे ऐसे पोस्ट कर रहे हैं, ऐसे ऐसे मीम्स लगा रहे हैं। तभी मुझे वीरदास वाला वो लाइन याद आती है कि हम दो INDIA में रहते हैं। वो कौन लोग हैं जो भारत के इतने बड़े नुकसान पे हंस सकते हैं? मैंने कहा सारे भारतीय होंगे, कुछ पाकिस्तानी भी होंगे, उनका कुछ नहीं किया जा सकता, उनको वहीं रहना है तो उनका एक दिन हिसाब हो जाएगा। लेकिन जो हमारे यहाँ दीमक बन के अंदर से खोखला कर रहे हैं भारत को, सिक्योरिटी फोर्सेस बॉर्डर सिक्योर कर लेंगे, इन्हें कौन सजा देगा? भारत की जनता ये डिज़र्व करती है कि ना सिर्फ जांच में जो पाया जाए वो, बल्कि जो दीमक बन के, क्योंकि हमारे सीडीएस का भी एक स्टैंड था कि स्टोन पेल्टर्स भी टेररिस्ट ही होते हैं,
टाइम बॉम्ब है साले, आतंकवादी के पिल्ले हैं,
तो शायद ये वही स्टोन पेल्टर्स हैं या स्टोन पेल्टर्स के बचाव में खड़े होने वाले लोग हैं।
आतंकवादी के पिल्ले हैं।
तो आतंकवादियों के समर्थक भी आतंकवादी ही होते हैं, आतंकवादी से कम नहीं बोलूँगा, आतंकवादी ही होते हैं। तो आतंकवादियों का और देशद्रोह करने वालों का, ये देशद्रोह ही है, इसकी उन्हें सज़ा मिलनी चाहिए। जो भी ऐसे ऐसे कमेंट, भद्दे भद्दे कमेंट, स्माइलीज, हंसना, मजाक उड़ाना, मीम लगाना और ऐसी ऐसी खुशी जाहिर करना, इसके लिए ये सीधा एक बुलेट डिज़र्व करते हैं पॉइंट ब्लैंक से।
सिर्फ एक बुलेट, उससे ज़्यादा कि इनकी औकात भी नहीं है, सिर्फ एक बुलेट पॉइंट ब्लैंक पे। मैं चाहता हूँ ये वीडियो ज़्यादा से ज़्यादा लोग शेयर करिए, डिमांड करिए जस्टिस की। उनके साथ ही नहीं जो लोग हेलीकॉप्टर क्रैश में गए, उनके साथ साथ पूरे भारतवर्ष के लोगों के साथ भी जस्टिस हो कि क्रैश में कैसे क्रैश हुआ इसके बारे में जानकारी मिले प्लीज़ ट्रांसपेरेंसी से। और जितने लोग इस घटना के बाद, इस दुर्घटना के बाद हंस रहे हैं, मजाक उड़ा रहे हैं, भारत में दीमक बन के बैठे हुए हैं, उनके साथ वो हश्र होना चाहिए कि उन्हें एहसास हो जाए कि किसी महत्वपूर्ण व्यक्ति के चले जाने पे जो दुख दर्द होता है उस पर हंसने का क्या मतलब होता है। क्योंकि ये लोग सिर्फ हंस ही नहीं रहे हैं, हम सबको चिढ़ा भी रहे हैं कि देखो कौन चला गया, देखो बहुत हमको आतंकवादी कहने वाला, पाकिस्तान को मारने वाला, आतंकवादियों को मारने वाला। खैर इस वीडियो में इतना मैं चाहता हूँ इस वीडियो को शेयर करिए, अपने अपना पॉइंट ऑफ व्यू बताइए, और ऐसे लोग जहाँ मिलें इनको पकड़वाइए या पकड़ के पीटिए, ये आपके ऊपर है। उस वक्त आपको कैसा समझ में आ रहा है, जो समझ में आ रहा करिए। और हमारे सिक्योरिटी फोर्सेस से इंक्लूडिंग जो पुलिस वाले होते हैं, उनसे उम्मीद मैं ये करता हूँ कि अगर आपको और जितने भी साइबर सिक्योरिटी वाले हैं, अगर आपकी नज़र में ये लोग आते हैं, आपकी जो इमोशंस सडनली जो आपको कहते हैं कि ऐसे हंसने वालों को के ऊपर, मजाक उड़ाने वालों के ऊपर, मीम बनाने वालों के ऊपर जो आपको एक्शन लेने का मन कर रहा हो, प्लीज़ थोड़ा अपने साथ जस्टिस करिए। हमारे army पर्सनल्स जो आठ तारीख को चले गए हमको छोड़ के, किसी की साजिश की वजह से भी ऐसा हो सकता है, वो ये डिज़र्व नहीं करते कि जिसके लिए वो दिन रात खटते हैं, जिस जिसके लिए वो इधर से उधर ट्रैवल करते हैं और जान हाथ पे लेके घूमते हैं, उनके जाने के बाद, उनके इतने बड़े सेक्रीफाइस के बाद कुछ गिने चुने चूहे कीड़े उनके ऊपर हंसे। सबकी बेइज्जती की बात। फिर मिलते हैं अगले वीडियो में। जय हिंद, वंदे मातरम।